Chandrakanta की कहानी अब समापन की तरफ बढ़ रही है। थोड़ी ही देर में चंद्रकांता की ये सुंदर तिलिस्म से भरी जादुई कथा समाप्त हो जाएगी। अब हम जान चुके हैं कि वन कन्या असल में चंद्रकांता ही थी और उसकी जो सखियां थीं वो चंपा और चपला थीं। लेकिन आखिरकार ये सिद्धनाथ योगी कौन थे, इसको हम जानेंगे इस अंतिम भाग में। बयान बाईस। बाबा जी यहाँ से उठकर महाराज जयसिंह वगैरह को साथ ले दूसरे बाग में पहुंचे और वहां घूम फिरकर तमाम बाग, इमारत, खजाना और सब असबाबों को दिखाने लगे जो इस तिलिस्म में से कुमारी ने पाया था। महाराज जयसिंह उन सब चीज़ों को देखते ही एकदम बोल उठे, वाह वाह, धन्य थे वे लोग जिन्होंने इतनी दौलत इकट्ठी की थी। मैं अपना पूरा राज्य बेचकर भी अगर इस तरह के दहेज का सामान इकट्ठा करना चाहता तो इसका चौथाई भी ना कर सकता। सबसे ज्यादा खजाना और जवाहरात उस बाग और दीवान खाने के तहखाने में नजर पड़ा जहां कुंवर वीरेंद्र सिंह ने कुमारी चंद्रकांता की तस्वीर का दरबार देखा था। तीसरे और चौथे भाग के शुरू में पहाड़ी बाग, कोठरियों और रास्ते का कुछ हाल हम लिख चुके हैं। दो तीन दिनों में सिद्ध बाबा ने इन लोगों को उन जगहों की पूरी सैर कराई। जब इन कामों से छुट्टी मिली और सब कोई दीवान खाने में बैठे, उस वक्त महाराज जयसिंह ने सिद्ध बाबा से कहा, आपने जो कुछ मदद कुमारी चंद्रकांता की करके उसकी जान बचाई, उसका एहसान तमाम उम्र हम लोगों के सिर पर रहेगा। आज जिस तरह भी हो आप अपना हाल कहकर हम लोगों के आश्चर्य को दूर कीजिए, अब सब्र नहीं किया जाता। महाराज जयसिंह की बात सुनकर सिद्ध बाबा मुस्कुरा कर बोले, मैं भी अपना हाल आप लोगों पर जाहिर करता हूँ, जरा सब्र कीजिए। इतना कहकर जोर से जफील सीटी बजाई। उसी वक्त तीन चार लड़कियां दौड़ती हुई आकर उनके पास खड़ी हो गईं। सिद्धनाथ बाबा ने हुक्म दिया, हमारे नहाने के लिए जल और पहनने के लिए असली कपड़ों का संदूक उंगली का इशारा करके इस कोठरी में लाकर जल्दी रखो। आज मैं इस मृगशाला और लंबी दाढ़ी को इस्तीफा दूंगा। थोड़ी ही देर में सिद्ध बाबा के हुक्म की तामील हो गई। तब तक इधर उधर की बातें होती रहीं। इसके बाद सिद्ध बाबा उठकर उस कोठरी में चले गए जिसमें उनके नहाने का जल और पहनने के कपड़े रखे हुए थे। थोड़ी देर बाद नहा धो और कपड़े पहनकर सिद्ध बाबा उस कोठरी में से बाहर निकले। अब तो इनको सिद्ध बाबा कहना मुनासिब नहीं। आज तक बाबा जी कह चुके, बहुत कहा, अब तो तेज सिंह के पिता जीत सिंह कहना ठीक है।
अब पूछने या हालचाल मालूम करने की फुर्सत कहाँ। महाराज सुरेंद्र सिंह तो जीत सिंह को पहचानते ही उठे और ये कहा, तुम मेरे भाई से भी हजार दर्जे बढ़कर हो। फिर गले लगाते हुए कहा, जब महाराज शिवदत्त और कुमार से लड़ाई हुई तब तुमने सिर्फ पांच सौ सवार लेकर कुमार की मदद की थी। आज तो तुमने कुमार से भी बढ़कर नाम पैदा किया और पुष्ट महापुष्ट के लिए नौगढ़ और विजयगढ़ दोनों राज्यों के ऊपर अपने एहसान का बोझ रख दिया। महाराज उन्हें देर तक गले से लगाए रहे। इसके बाद महाराज जयसिंह ने भी उन्हें बराबरी का दर्जा देकर गले लगाया। तेज सिंह और देवी सिंह वगैरह ने भी बड़ी खुशी से उनकी पूजा की। अब मालूम हुआ कि कुमारी चंद्रकांता की जान बचाने वाले नौगढ़ और विजयगढ़ दोनों इलाकों की इज्जत रखने वाले, दोनों राज्यों की तरक्की करने वाले, आज तक अच्छे अच्छे अय्यारों को धोखे में डालने वाले कुंवर वीरेंद्र सिंह को धोखे में डालकर विचित्र तमाशा दिखाने वाले, पहाड़ी से कूदते हुए कुमार को रोककर जान बचाने और चुनारगढ़ राज्य में फतेह का डंका बजाने वाले सिद्धनाथ योगी जी बने हुए यही महात्मा जीत सिंह थे। इस वक्त की खुशी का क्या अंदाजा है। अपने अपने में सब ऐसे मग्न हो रहे हैं कि त्रिभुवन की संपत्ति की तरफ हाथ उठाने को भी जी नहीं चाहता। कुंवर वीरेंद्र सिंह को कुमारी चंद्रकांता से मिलने की खुशी जैसी भी थी आप खुद ही सोच समझ सकते हैं। इसके सिवा इस बात की खुशी बेहद हुई कि सिद्धनाथ का एहसान किसी के सर ना हुआ, या अगर हुआ तो जीत सिंह का। सिद्धनाथ बाबा तो कुछ थे ही नहीं। इस वक्त महाराज जयसिंह और सुरेंद्र सिंह का आपस में दिली प्रेम कितना बढ़ चढ़ रहा है वे ही जानते होंगे। कुमारी चंद्रकांता को घर ले जाने के बाद शादी के लिए खत भेजने की ताप किसे थी। जय सिंह ने उसी वक्त कुमारी चंद्रकांता का हाथ पकड़कर राजा सुरेंद्र सिंह के पैर पर डाल दिया और डबडबाई आंखों को पोंछकर कहा, आप आज्ञा कीजिए कि इस लड़की को मैं अपने घर ले जाऊं और जात बिरादरी तथा पंडित लोगों के सामने कुंवर वीरेंद्र सिंह की पत्नी बनाऊं। राजा सुरेंद्र सिंह ने कुमारी को अपने पैरों पर से उठाया और बड़ी मोहब्बत के साथ महाराज जयसिंह को गले लगाकर कहा, जहां तक जल्दी हो सके आप कुमारी को लेकर विजयगढ़ जाएं, क्योंकि इसकी माँ बेचारी मारे गम के सूख कर कांटा हो रही होगी।
इसके बाद महाराजा सुरेंद्र सिंह ने पूछा, अब क्या करना चाहिए? जीत सिंह, अब सभी को यहाँ से चलना चाहिए, मगर मेरी समझ में यहाँ से माल असबाब और खजाने को ले चलने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि अव्वल तो ये माल असबाब सिवा कुमारी चंद्रकांता के किसी के मतलब का नहीं, इसलिए कि दहेज का सामान है, इसकी तालियां भी पहले से ही इनके कब्जे में रही हैं। यहाँ से उठाकर ले जाने और फिर इनके साथ भेजकर लोगों को दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं। दूसरे, यहाँ की आबो हवा कुमारी को बहुत पसंद है, जहाँ तक मैं समझता हूँ कुमारी चंद्रकांता फिर यहाँ आकर कुछ दिन जरूर रहेंगी, इसीलिए हम लोगों को यहाँ से खाली हाथ सिर्फ कुमारी चंद्रकांता को लेकर बाहर होना चाहिए। बहादुर और पूरे अय्यार जीत सिंह की राय को सभी ने पसंद किया और वहां से बाहर होकर नौगढ़ और विजयगढ़ जाने के लिए तैयार हुए। जीत सिंह ने सभी लड़कियों को जिन्हें कुमारी की खिदमत के लिए वहां लाए थे बुलाकर कहा, तुम लोग अपने अपने चेहरे को साफ करके असली सूरत में उस पालकी को लेकर जल्दी यहाँ आओ जो कुमारी के लिए मैंने पहले से ही मंगा रखी है। जीत सिंह का हुक्म पाकर वे लड़कियां जो गिनती में लगभग बीस होंगी दूसरे बाग में चली गईं और थोड़ी ही देर बाद अपनी असली सूरत में एक निहायत उम्दा सोने की जड़ाऊ पालकी अपने कंधों पर लिए हाजिर हुई। कुंवर वीरेंद्र सिंह ने और तेज सिंह ने अब इन लड़कियों को पहचाना। तेज सिंह ने ताजुब में आकर कहा, वाह वाह, अपने घर की लड़कियों को आज तक मैंने ना पहचाना, मेरी माँ ने भी ये भेद मुझसे ना कहा। बयान तेईस। जिस राह से कुंवर वीरेंद्र सिंह वगैरह आते जाते थे और महाराज जयसिंह वगैरह आए थे, वो राह इस लायक नहीं थी कि कोई हाथी, घोड़ा या पालकी पर सवार होकर वहां से आए। ऊपर वाली दूसरी राह में खो के दरवाजे तक जाने में कुछ चक्कर पड़ता था, इसीलिए जीत सिंह ने कुमारी के वास्ते पालकी मंगाई। मगर दोनों महाराजा और कुंवर वीरेंद्र सिंह किस पर सवार होंगे, अब वे सोचने लगे। वहां खो में दो घोड़े भी थे जो कुमारी की सवारी के वास्ते लाए गए थे। जीत सिंह ने उन्हें महाराज जय सिंह और राजा सुरेंद्र सिंह की सवारी के लिए तजवीज करके कुमार के वास्ते एक हवादार मंगवाया, लेकिन कुमार ने उस पर सवार होने से इनकार करके पैदल चलना कबूल किया। उसी बाग के दक्षिणी तरफ एक बड़ा फाटक था जिसके दोनों बगल लोहे की दो खूबसूरत पुतलियां थीं। बाईं तरफ वाली पुतली के पास जीत सिंह पहुंचे और उसकी दाहिनी आंख में उंगली डाली। इसके साथ ही उसका पेट दो पल्लों की तरह खुल गया और बीच में चांदी का एक मुट्ठा नजर पड़ा, जिसे जीत सिंह ने घुमाना शुरू किया।
जैसे जैसे मुट्ठा घुमाते थे वैसे वैसे वह फाटक जमीन में धंसता जाता था। यहाँ तक कि तमाम फाटक जमीन के अंदर चला गया और बाहर खुशनुमा हरियाली से भरा हुआ मैदान नजर पड़ा। फाटक खुलने के बाद जीत सिंह फिर इन लोगों के पास आकर बोले, इसी राह से हम लोग बाहर चलेंगे। दिन आधी घड़ी से ज्यादा न बीता होगा जब महाराज जयसिंह और सुरेंद्र सिंह घोड़े पर सवार हो कुमारी चंद्रकांता की पालकी आगे कर फाटक से बाहर हुए। दोनों महाराजाओं के बीच में दोनों हाथों से दोनों घोड़ों की रकाब पकड़े हुए जीत सिंह बातें करते और इनके पीछे कुंवर वीरेंद्र सिंह अपने अय्यारों को चारों तरफ लिए कन्हैया बने खो के फाटक की तरफ रवाना हुए। पहर भर चलने के बाद ये लोग उस लश्कर में पहुंचे जो खो के दरवाजे पर उतरा हुआ था। रात भर उसी जगह रहकर सुबह को कूच किया। यहाँ से खूबसूरत और कीमती कपड़े पहनकर कहारों ने कुमारी की पालकी उठाई और महाराज जयसिंह के साथ विजयगढ़ रवाना हुए। मगर वे लड़कियां भी जो आज तक कुमारी के साथ थीं और यहाँ तक कि उनकी पालकी उठाकर लाई थीं, मोहब्बत की वजह से और महाराज सुरेंद्र सिंह के हुक्म से कुमारी के साथ गईं। राजा सुरेंद्र सिंह कुमार को साथ लिए हुए नौगढ़ पहुंचे। कुंवर वीरेंद्र सिंह पहले महल में जाकर अपनी माँ से मिले और कुल देवी की पूजा करके बाहर आए। अब तो बड़ी खुशी से दिन गुजरने लगे। आठवें ही रोज महाराजा जयसिंह का भेजा हुआ तिलक पहुंचा और बड़ी प्रसन्नता और धूमधाम के साथ वीरेंद्र सिंह को चढ़ाया गया। पाठक, अब तो कुंवर वीरेंद्र सिंह और चंद्रकांता का वृत्तांत समाप्त ही हुआ समझिए। बाकी रह गई सिर्फ कुमार की शादी। इस वक्त तक सब kisse को मुख्तसर लिखकर सिर्फ बारात के लिए कागज के पन्ने रंगना मुझे मंजूर नहीं है। मैं ये नहीं लिखना चाहता कि नौगढ़ से विजयगढ़ तक रास्ते की सफाई की गई, केवड़े के जल से छिड़काव किया गया, दोनों तरफ बिल्लौरी हांडियां रोशन की गईं इत्यादि। आप खुद ख्याल कर सकते हैं कि ऐसे आशिक माशूक की बारात किस धूमधाम की होगी। इस पर दोनों ही राजा और दोनों ही की एक ही एक औलाद। तिलिस्म फतह करने और माल खजाना पाने की खुशी ने और दिमाग बढ़ा रखा था। मैं सिर्फ इतना ही लिखना पसंद करता हूँ कि अच्छी सायत में कुंवर वीरेंद्र सिंह की बारात बड़े धूमधाम से विजयगढ़ की तरफ रवाना हुई। विजयगढ़ में जनवासे की तैयारी सबसे बढ़ी चढ़ी थी। बारात पहुंचने से पहले ही समा बंधा हुआ था। अच्छी अच्छी खूबसूरत और गाने के इल्म को पूरी तौर पर जानने वाली नृत्यांगनाओं व गायिकाओं से महफिल भरी हुई थी। मगर जिस वक्त बारात पहुंची अजब झमेला मच गया।
बारात के आगे आगे महाराज शिवदत्त बड़ी तैयारी से घोड़े पर सवार, सर पेंच बांधे, कमर से दोहरी तलवार लगाए, हाथ में झंडा लिए जनवासे के दरवाजे पर पहुंचे। इसके बाद धीरे धीरे पूरा जुलूस पहुंचा। दूल्हा बने हुए कुमार घोड़े से उतरकर जनवासे के अंदर गए। कुंवर वीरेंद्र सिंह का घोड़े से उतरकर जनवासे के अंदर जाना ही था कि बाहर हो हल्ला मच गया। सब कोई देखने लगे कि दो महाराज शिवदत्त आपस में लड़ रहे हैं। दोनों की तलवारें तेजी के साथ चल रही हैं और दोनों ही के मुंह से यही आवाज निकल रही है, हमारी मदद को कोई ना आए, सब दूर से ही तमाशा देखें। एक महाराज शिवदत्त तो वही थे जो अभी अभी सरपेच बांधे, हाथ में झंडा लिए घोड़े पर सवार होकर आए थे और दूसरे महाराज शिवदत्त मामूली पोशाक पहने हुए थे, मगर बहादुरी के साथ लड़ रहे थे। थोड़ी ही देर में हमारे शिवदत्त को जो झंडा उठाए घोड़े पर सवार आए थे, इतना मौका मिला कि कमर से कमंद निकाल अपने मुकाबले वाले दुश्मन महाराज शिवदत्त को बांध लिया और घसीटते हुए जनवासे के अंदर चले। पीछे पीछे बहुत से आदमियों की भीड़ थी जो इन दोनों को ताज्जुब भरी निगाहों से देखती हुई अंदर पहुंची। हमारे महाराज शिवदत्त ने दूसरे साधारण पोशाक पहने हुए महाराज शिवदत्त को एक खंभे के साथ खूब कसकर बांध दिया और एक मशालची के हाथ से जो उसी जगह मशाल दिखा रहा था, मशाल लेकर उनके हाथ में थमाई। खुद कुंवर वीरेंद्र सिंह के पास जा बैठे। उसी जगह सोने का जड़ाऊ बर्तन गुलाब जल से भरा हुआ रखा था। से रुमाल तर करके हमारे महाराज ने अपना मुंह पोंछ डाला। पोशाक वही, सरपेंच वही, मगर सूरत तेज सिंह बहादुर की। अब तो मारे हंसी के पेट में बल पड़ने लगे। पाठक, आप तो इस दिल लगी को खूब अच्छी तरह समझ गए होंगे, लेकिन अगर कुछ भ्रम हो रहा हो तो मैं लिखे देता हूँ। हमारे तेज सिंह अपने कौल के मुताबिक महाराज शिवदत्त की सूरत बना सरपेंच, फतेह का सरपेच जो देवी सिंह लाए थे, बांध झंडा ले कुमार की बारात के आगे आगे चले थे। उधर असली महाराज शिवदत्त जो महाराजा सुरेंद्र सिंह से जान बचा तपस्या का बहाना कर जंगल में चले गए थे, कुंवर वीरेंद्र सिंह की बारात की कैफियत देखने आए। फकीरी करने का तो बहाना ही था, असल में तो तबीयत से बदमाशी और खटाई गई नहीं थी। महाराज शिवदत्त बारात की कैफियत देखने आए, मगर आगे आगे झंडा हाथ में लिए अपनी सूरत देख समझ गए कि किसी अय्यार की बदमाशी है। क्षत्रिय पने का खून जोश में आ गया।
गुस्से को संभाल न सके, तलवार निकालकर लड़ ही गए। आखिर नतीजा ये हुआ कि उनको महफिल में मशालची बनना पड़ा और कुंवर वीरेंद्र सिंह की शादी खुशी खुशी कुमारी चंद्रकांता के साथ हो गई। तो ये था बाबू देवकी नंदन जी खत्री के द्वारा लिखा हुआ बेहद शानदार उपन्यास चंद्रकांता। इसके बाद अन्य बहुत से उपन्यास भी बाबूजी ने लिखे थे, जिनमें Chandrakanta Santati बहुत मुख्य उपन्यास है और भूतनाथ भी। किंतु यदि समय मिला और आप लोग चाहेंगे तो मैं उन उपन्यासों को भी पढ़कर आपको सुनाऊंगी। ये उपन्यास हिंदी में खड़ी बोली में पहला उपन्यास माना जाता है और इस उपन्यास को पढ़ने के लिए उस समय बहुत सारे लोगों ने हिंदी भाषा सीखी थी जो कि हिंदी भाषी नहीं थे और पढ़ना लिखना भी सीखा था, क्योंकि वे इस उपन्यास को पढ़ना चाहते थे। आज के समय में ऐसा उदाहरण केवल हैरी पॉटर की किताबों में मिलता है, जिसको पढ़ने के लिए बच्चों ने दोबारा से किताबें पढ़ना शुरू किया, वरना तो किताबें पढ़ना बिल्कुल समाप्त सा हो गया था। तो बने रहिए youtuber mausi ki kahaniyan के साथ और सुनते रहिए बेहद दिलचस्प कहानियाँ और उपन्यास जो शायद अब उपलब्ध भी नहीं हैं। लेकिन हाँ, आप कृपया चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, इससे आप अच्छी अच्छी कहानियाँ सुनते रहेंगे। और हाँ, बेल आइकन यानी घंटी का निशान दबाना ना भूलिएगा, वरना आपको पता कैसे लगेगा कि कौन सी नई कहानी आपकी youtuber mausi सुनाने जा रही हैं। ऐसी पुरानी कहानियाँ जो आपको कहीं और नहीं मिलेंगी, क्योंकि हिंदी भाषा में ऐसे सुंदर उपन्यास जो कि लिखे गए थे अब एक तरह से लुप्त हो गए हैं, यानी कि खो गए हैं। और मैं चाहती हूँ कि ऐसे सुंदर उपन्यास आप लोगों के लिए मैं लेकर आऊँ और आपको पढ़कर सुनाऊं। और हाँ, मेरे दो चैनल और भी हैं, एक है मूवीज़ की सनीमाबाजी और दूसरा है सरोजेंद्र सनातनी। तो मूवीज़ की सनीमाबाजी में आप फिल्मों से संबंधित अच्छे-अच्छे वीडियो देख सकते हैं और सरोजेंद्र सनातनी में आप सनातन धर्म से संबंधित बहुत सारे सुंदर वीडियो देख सकते हैं। कृपया उन चैनल्स को भी सब्सक्राइब करें और बने रहें मेरे साथ, यानी अपनी youtuber mausi के साथ। हाँ, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। आपके समर्थन और सपोर्ट से ही हम जैसे नए यूट्यूबर्स का उत्साह बढ़ता है, जो कि उम्र की उस सीमा पर आ पहुँचे हैं जब उन्हें घर की बेकार वस्तु समझ लिया जाता है। तो मेरा उत्साह बढ़ाएंगे ना आप लोग और बने रहेंगे ना अपनी youtuber mausi के साथ। फिर मिलेंगे किसी नई कहानी के साथ, किसी तिलिस्म की दुनिया में या जादू की दुनिया में खो जाने के लिए। तब तक आप सबका कहानी सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।